दिशा दी। ऐसे ही सम्राट अशोक ने बुद्ध धम्म का न केवल भारत में पर पूरे एशिया में प्रचार किया। इसी तरह से समय बीतता गया और बुद्ध धम्म पूरे जगत में फैल रहा था कि कुछ असामान्य चरित्रों को शांतिपूर्ण वातावरण से घुटन होने लगी थी। उनके सत्ता का प्रभाव कम होने लगा था। इसलिए जब मौर्य साम्राज्य का आखिरी वंश बृहद्रथ का राज्य आया, तब बृहद्रथ के सेनापति पुष्पशुंग ने बृहद्रथ की हत्या करके पूरे भारत देश से बुद्ध साम्राज्य का नाश कर दिया। यही स्थिति थी मनुस्मृति को स्थापित करने की। मनुस्मृति एक ऐसा साहित्य जिसमें दुख, असमानता, विनाश, कटुता और जैसी ऐसी भावनाएं बढ़ाने की बात लिखी थी। कई हजारों साल तक विषमता के साथ ही इस मानव जीवन को जी रहे थे लोग और इस कारण एक वर्ग दूसरे वर्ग पर अपने अधिकार चलाने लगे थे। मतलब अपने दो प्रतिशत लोगों के लिए नब्बे प्रतिशत बहुजनों का शोषण करना, वो भी जानबूझकर वर्ण व्यवस्था को बनाकर अपने भले के लिए, सत्ता के लिए ऐसा भ्रम फैलाना कि भारतीय समाज व्यवस्था ईश्वर हाथों चलती है और इसको बदला नहीं जा सकता। इन सभी बातों का परिणाम न केवल बहुजनों पे पड़ा पर पूरा भारत अन्याय के अंधेरे कुएं में डूबता चला गया था। तभी ढाई हजार वर्ष बाद एक ऐसे महामानव का जन्म हुआ जिसने इस देश की ओर आगे आने वाली सदियों की काया पलट दी। वो है बाबा साहब डॉक्टर भीमराव रामजी आंबेडकर। बचपन से पढ़ने में जिज्ञासा रखने वाले, समानता में विश्वास रखने वाले कुछ व्यक्ति मतों की मदद से उच्च शिक्षा प्राप्त की उन्होंने। एक ही संकल्प, एक ही धैर्य, इस देश से असमानता को मिटाना, हर एक के मन में बंधु भाव जगाना, संपूर्ण भारत को बुद्धमय करना। इसी संकल्प को पूरा करने के लिए उन्होंने अपने अनुयायियों के लिए एक बड़ा निर्णय लिया, वो है धर्म परिवर्तन का। क्योंकि जिस धर्म में समानता का अधिकार ही नहीं, उस धर्म को क्यों मानना। इसी वाक्य से शुरुआत होती है धम्म क्रांति की। डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने बुद्ध द्वारा धम्मचक्र प्रवर्तन की।